Hello traders, welcome back to my channel the MarketVerse. इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपनी Intraday analysis शेयर करूंगा जिसमें कम से कम risk reward ratio one is to two या फिर इससे ज़्यादा का होगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज का दिन traders intraday trading के लिए उतना ज़्यादा अच्छा नहीं था और इसका सिग्नल हम लोग को सुबह से ही देखने के लिए मिल रहा था। कल जितने भी intraday stocks का एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था मॉर्निंग सेशन में, उनमें से किसी में भी हम लोग को ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए नहीं मिला था और इसीलिए मैंने अपने TELEGRAM CHANNEL पर आप लोगों के साथ यूपीएल का चार्ट एनालिसिस शेयर किया था नौ बज के सैंतीस मिनट पर, क्योंकि यहाँ पर हम लोग को फिफ्टी मिनट कैंडल में बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट देखने का मौका मिल चुका था और रीटेस्टिंग देखने के लिए मिल रहा था। और जब एक घंटा होने के बाद भी इस ट्रेड में कोई भी रिजल्ट मिलते हुए नहीं नजर आ रहा था तो फिर हम लोगों ने सिप्ला के अंदर भी एक ट्रेड इनिशिएट किया, क्योंकि यहाँ पर भी हम लोग देख सकते हैं कि हायर वॉल्यूम्स के साथ में और कैंडल के अंदर एक बेहतरीन स्ट्रेंथ के साथ में ये ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था। और ये दोनों चार्ट एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ अपने TELEGRAM CHANNEL पर शेयर किया था, वो भी प्रॉपर लेवल्स के साथ में कि कहां पर हम लोग को स्टॉप लॉस लगाना है और किस तरह से इस ट्रेड को प्लान करना है। लेकिन फिर इन दोनों ट्रेड के अंदर हल्का सा वीकनेस नजर आ रहा था। इस टाइम पर निफ्टी के अंदर बहुत ही अच्छा खासा मोमेंटम जनरेट होते हुए जरूर दिख रहा था, लेकिन मैं आप लोगों को बार बार रिपीट कर रहा था कि स्टॉक्स के अंदर हल्का सा वीकनेस है और जो भी लोग इस ट्रेड से निकलना चाहते हैं वो लोग कॉस्ट टू कॉस्ट पे निकल सकते हैं। और लगभग दस बज के पैंतालीस मिनट के आसपास में मैंने आप लोगों को मैसेज करके बता दिया था कि भले ही मेरा स्टॉप लॉस इसके अंदर हिट नहीं हुआ है, लेकिन मैं इन दोनों ट्रेड से एग्जिट हो रहा हूं। और इसके बाद मैंने आप लोगों को सजेस्ट भी किया था कि आज कोई भी Intraday ट्रेड लेने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि मार्केट के अंदर हम लोग को सिर्फ स्कैल्पिंग होते हुए ही नजर आ रहा है और अगर हम लोग एक दिन Intraday ट्रेड नहीं भी करते हैं तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। और यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि उसके बाद लगभग ग्यारह बजे के आसपास में एशियन पेंट के अंदर हम लोग को एक बहुत ही शानदार मारीबुजू कैंडल के साथ में ब्रेकआउट होते हुए नजर आया था। वॉल्यूम भी ठीक ठाक था, लेकिन हम लोग देख सकते हैं कि ये अपने इस ब्रेकआउट को सस्टेन नहीं कर पाया। और ट्रेडर्स आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ब्रेकआउट आने से छह मिनट पहले ही मैंने आप लोगों को मैसेज किया था कि एशियन पेंट जो है वो अपने रेजिस्टेंस के आसपास में ट्रेड कर रहा है, लेकिन मैं एशियन पेंट के अंदर कोई भी ट्रेड नहीं लेने वाला हूं क्योंकि मार्केट मुझको आज उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है। लेकिन जो ब्रेकआउट कैंडल था उसके अंदर बहुत ही अच्छा खासा स्ट्रेंथ नजर आ रहा था, तो आपका कोई गलती नहीं है क्योंकि इसके बाद यहाँ से हम लोग को रिवर्सल देखने के लिए मिला और हमारा जो स्टॉप लॉस था इसके अंदर वो हिट कर गया। तो पर्सनली मैंने सिर्फ आज दो Intraday ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, यूपीएल और सिप्ला में, और जिस टाइम पर मैंने एंट्री लिया था इन दोनों की एनालिसिस अपने TELEGRAM CHANNEL पर भी आप लोगों के साथ शेयर किया था, वो भी प्रॉपर लेवल्स के साथ में। और इन दोनों में से ही लगभग कॉस्ट टू कॉस्ट मैंने एग्जिट कर लिया, तो इसी कारण से आज मेरा तो कोई ज्यादा लॉस नहीं हुआ है। लेकिन कल जितने स्टॉक्स के एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था उसमें से एशियन पेंट के अंदर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिला और फिर जाकर के इसके अंदर स्टॉप लॉस हिट हुआ। टाटा केमिकल्स के अंदर भी एक बहुत ही अच्छा खासा ब्रेकआउट हम लोग को देखने का मौका मिला था लगभग सवा बारह के आसपास में, और इससे बहुत पहले मैंने आप लोगों को बता दिया था कि आज कोई भी ट्रेड नहीं लीजिएगा तो बेटर रहेगा। और हम लोग देख सकते हैं कि ब्रेकआउट आने के बाद ये जाकर के हाई बनाया है लगभग डबल नाइन एट के अराउंड में, लेकिन हमारा जो टारगेट था वो था वन थाउजेंड के आसपास में। और उसके बाद फिर यहाँ पर भी हम लोग को एक रिवर्सल होते हुए नजर आया और इसके अंदर भी हल्का सा स्टॉप लॉस हिट हुआ है। एकमात्र Intraday स्टॉक जिसके अंदर आज आप लोग प्रॉफिट जनरेट कर सकते थे वो था एम एंड एम। इसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि लगभग डेढ़ बजे के आसपास में हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिला और फिर इसके अंदर एक अच्छा खासा मोमेंटम जनरेट होता हुआ नजर आया है। तो पर्सनली मैंने तो इन तीनों में से कोई भी ट्रेड में एंट्री नहीं किया था। अगर आप में से किसी ने भी इन सारे ट्रेड्स के अंदर कोई एंट्री लिया था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और ट्रेडर्स, मैं अपनी वीडियोस में बहुत बार रिपीट करते रहता हूं कि Intraday ट्रेडिंग के अंदर सबसे मेन एम होता है अपने कैपिटल को सेव करना। और अगर किसी दिन मार्केट अच्छा नज़र नहीं आ रहा है तो उस दिन हम लोग कोई ट्रेड नहीं भी इनिशिएट करेंगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। वीक में पाँच दिन हम लोग Intraday ट्रेडिंग कर सकते हैं और जिसमें से कल का ही बात करें तो चार Intraday stocks में हम लोगों ने टारगेट अचीव किया था और मंडे के दिन भी हमारे मैक्सिमम स्टॉक्स के अंदर टारगेट अचीव हुआ था। तो एक दिन अगर हम लोग कोई ट्रेड नहीं भी लेते हैं तो कोई दिक्कत का बात नहीं है, इतना कंट्रोल हम लोग को खुद पर रखना पड़ेगा। और आज का तो मार्केट कम से कम इतना अच्छा था कि सिग्नल कर रहा था कि वो वीक है, उसके अंदर कोई ट्रेडिंग नहीं लेना चाहिए। कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि हम लोगों का जो स्टॉप लॉस है वो बिना कोई सिग्नल दिए ही हुए ही हिट हो जाए, तो उस केस में हम लोग को पेशेंस बना करके रखना होगा, क्योंकि Intraday ट्रेडिंग के अंदर कभी भी आप लोग एक दिन में प्रॉफिटेबल नहीं बन सकते हैं। तो I hope traders जो भी अपडेट्स मैं आप लोगों को TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड करता हूं वो आप लोग देखते रहते हैं। और अगर किसी एक सब्सक्राइबर का भी स्टॉप लॉस यहाँ पर बचा होगा या फिर बड़ा लॉस होने से आज बच गया होगा तो मुझे जान करके बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर आप लोगों को मेरी एनालिसिस साथ ही में लाइव मार्केट में ये जो अपडेट्स है वो पसंद आती हैं तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। और अगर आप लोग मेरे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप लोग चैनल की मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वो भी सिर्फ एटी नाइन रुपीज़ पर मंथ के ऑफर प्राइस पर। इसके अंदर आप लोगों को ये सारी बेनिफिट्स देखने के लिए मिल जाएगी। तो चलिए ट्रेडर्स, अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन स्टॉक्स को जिसे आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं और जिन स्टॉक्स के अंदर कल पोटेंशियली हम लोग को कोई भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है। तो कल के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक रहेगा डॉक्टर रेड्डी। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है यहीं पर ये आकर के बार बार रेजिस्टेंस फेस करता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही में इसके अंदर एक बहुत ही खूबसूरत सा inverse head and shoulder pattern भी बनते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक कर देता है तो एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। और अगर वॉल्यूम वाइज भी हम लोग देखेंगे तो देख सकते हैं कि बहुत ही हायर वॉल्यूम के साथ इसके अंदर एक मोमेंटम जनरेट हो रहा है और उसके बाद आज पूरे दिन इसके अंदर कंसोलिडेशन होते हुए नजर आया है।
तो ऐसे में कल अगर ये ब्रेकआउट दे देता है तो एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग इसके अंदर कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग डॉक्टर रेड्डी को जरूर अपने रडार पर रखिएगा। इसका जो लेवल्स है वो मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है, आप लोग इसे नोट डाउन कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। लेकिन ट्रेडर्स बेटर यही रहेगा कि आप लोग भी मेरी तरह सपोर्ट और रेजिस्टेंस को ड्रॉ कर लीजिए ताकि लाइव मार्केट में आप लोग और भी ज़्यादा क्लैरिटी के साथ अपने ट्रेड्स को एग्जीक्यूट कर पाएं। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा दूसरा Intraday स्टॉक रहने वाला है हिंदुस्तान यूनिलीवर। इसके अंदर ट्रेडर्स अब हम लोग को एक बहुत ही खूबसूरत सा ट्रायंगल पैटर्न के साथ साथ इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न भी बनते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल इसके अंदर आइदर साइड में मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा तो फिर हम लोग बाई साइड में ट्रेड को इनिशिएट करेंगे और अगर ये नीचे में आकर के अपने इस सपोर्ट वाले ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो फिर हम लोग सेलिंग साइड में अपने ट्रेड को इनिशिएट करेंगे। तो इसीलिए ट्रेडर्स हिंदुस्तान यूनिलीवर का जो दोनों साइड का लेवल्स है वो मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा अपोलो हॉस्पिटल्स। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है इसी पर ये आकर के पिछले दो तीन दिन से रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। और साथ ही में अगर आप लोग इस जोन को ध्यान से देखिएगा तो देख सकते हैं कि ये जो जोन है वो इसके लिए बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस जोन को ब्रेक कर देता है तो एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग अपोलो हॉस्पिटल को भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। इसके अंदर अभी बाई साइड का भी जो लेवल्स है मैंने आप लोग के लिए अपडेट कर दिया है। हालांकि प्राइस जो है वो अभी अपने इस रेजिस्टेंस प्राइस से बहुत ही ज़्यादा दूर है, लेकिन फिर भी अगर अच्छा मोमेंटम आता है और रेजिस्टेंस को अच्छे वॉल्यूम के साथ ये ब्रेक कर देता है तो फिर हम लोग बाई साइड में भी इसके अंदर ट्रेड कर सकते हैं। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा हैवेल्स। हैवेल्स के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। साथ ही में अब यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा कप और हैंडल पैटर्न भी बनते हुए दिख रहा है। तो इसीलिए अगर कल ये अपने इस नेकलाइन को ब्रेक करता है तो एक अच्छा खासा मोमेंटम हम लोग हैवेल्स के अंदर भी जनरेट कर सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग इसे भी अपने रडार पर जरूर रखिएगा। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा आखिरी Intraday स्टॉक रहेगा स्कॉट्स। स्कॉट्स के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये बार बार आकर के इसी ट्रेंड लाइन के आसपास में सपोर्ट लेते हुए दिख रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी सपोर्ट जोन को ब्रेक कर देता है तो एक अच्छा खासा मोमेंटम हम लोग इसके अंदर भी कैच कर सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग स्कॉट्स को भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। और ट्रेडर्स इन सारे स्टॉक्स के साथ साथ कुछ ऐसे भी स्टॉक्स हैं जो ऑलरेडी मेरे रडार पर हैं, जैसे कि Bajaj electric, Adani enterprises, H D F C, A M C, I T C. तो अगर इन सारे स्टॉक्स के अंदर कोई भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देखने के लिए मिलता है तो आज की तरह ही मैं आप लोगों को अपने TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट कर दूंगा। तो इसीलिए अगर अभी तक आप लोगों ने इसे नहीं ज्वाइन किया है तो जरूर इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और साथ ही में ट्रेडर्स कल मार्केट के अंदर हम लोग को एक्सपायरी होते हुए नजर आएगा, तो हो सकता है कि मार्केट हल्का सा साइडवेज मोमेंटम दे। तो अगर हम लोग को कन्विक्शन नहीं दिखेगा तो कल के दिन भी हम लोग बहुत ही कम ट्रेड इनिशिएट करेंगे। और मेरा सजेशन तो ये है कि अगर ब्रेकआउट भी देखने के लिए मिलता है तो जितने क्वांटिटी में आप लोग जनरली ट्रेड करते हैं उससे हाफ क्वांटिटी में ही कल ट्रेड एग्जीक्यूट कीजिएगा। और अगर आप लोग जानना चाहते हैं कि कैसे मैं अपने Intraday stocks को सेलेक्ट करता हूं, कैसे उसके अंदर के टारगेट्स और स्टॉप लॉस को डिसाइड करता हूं, तो ये जो वीडियो अभी आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है आप लोग इसे चेक कर सकते हैं। तो आज के लिए ट्रेडर्स बस इतना ही। आई होप आपको मेरी एनालिसिस पसंद आई होगी। तो इसीलिए अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अगर आप लोग चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो इसकी मेंबरशिप को भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।